हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है इस नए एक वीडियो में। फ्रेंड्स मैं हूं विकास। तो दोस्तों क्षेत्रमिति हम लोग पढ़ रहे थे, पिछले चार पार्ट में पढ़ चुके हैं और पांचवा पार्ट इसमें हम लोग पढ़ेंगे क्षेत्रफल और परिमाप का। जो हम लोग चतुर्भुज पढ़ रहे हैं उसका पांचवा टाइप पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। फिर हम लोग circle पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम लोग आयतन और पृष्ठ क्षेत्रफल अगले वीडियो में पढ़ेंगे। अभी इसमें हम लोग पढ़ेंगे चतुर्भुज का पांचवा टाइप, चतुर्भुज मैं चतुर्भुज का पांचवा टाइप इसमें पढ़ेंगे और फिर आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों पांचवा जो टाइप होता है समलंब चतुर्भुज होता है। अच्छा, समलंब चतुर्भुज कैसा दिखता है, उसका बनावट कैसा होता है, स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो आइए हम लोग समझते हैं। सबसे पहले अगर बात करें समलंब चतुर्भुज का, तो उसकी एक जोड़ी भुजाएं जो है आपस में समानांतर हो, यानी कुछ ऐसा हो, उसी को सम, समलंब चतुर्भुज बोलते हैं। कुछ ऐसा दिखता हो तो उसको समलंब चतुर्भुज बोलते हैं। ये और ये आपस में समानांतर है, तो ये ए होगा, ये बी होगा। ये जरूरी नहीं है कि जो आमने सामने के भुजाएं समानांतर है, लेकिन जरूरी नहीं है कि यहाँ पे ये दोनों बराबर हों, ठीक है, और ये भी बराबर नहीं है। तो इसको लिखेंगे ए बी सी और डी। दोस्तों यहाँ पे हम लोग एक लंब गिरा लेते हैं, इसका काम पड़ेगा, यानी हाइट यहाँ पे एच हो जाएगा, ऊंचाई एच। तो दोस्तों अगर बात करें कि इसकी क्षेत्रफल की, क्षेत्रफल क्या होता है, यानी एरिया एक बटा दो ऊंचाई गुणे समानांतर भुजाएं का योग, समानांतर भुजाओं का योग। अच्छा दोस्तों इसको trapezium बोलते हैं, trapezium बोलते हैं, समलंब चतुर्भुज को trapezium बोलते हैं। दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें इसकी एक बटा दो और एच हो जाएगा, हाइट को एच से डिनोट करते हैं, और यहाँ पे समानांतर चतुर्भुज का समानांतर भुजाएं का योग, तो क्या क्या है, ए और बी, तो ये हो जाएगा आपका ए प्लस बी, ब्रैकेट में ऐसे लिख लेंगे। ये हो गया आपका क्षेत्रफल।
एरिया हो गया आपका। और यहाँ पे परिमाप निकालने के लिए क्या करना होगा, ये सारे साइड को जोड़ देंगे तो वो निकल जाएगा। फिलहाल आपको यही याद रखना है, क्षेत्रफल बस याद रखना है, इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं। आइए एक एग्जाम्पल लेकर हम लोग देखते हैं, एक सवाल सोल्व करते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे सर्कल पे। तो समानांतर चतुर्भुज के अंदर अगर दिया है आपको भुजाएं जो दिए हैं, समानांतर भुजाएं भुजाएं जो दिया है, यहाँ पे ए मान लीजिए यहाँ पे चार दिया हुआ है और बी जो दिया है सिक्स दिया हुआ है और हाइट है ऊंचाई जो है पांच दिया हुआ है। तो इसको सोल्व करना है तो कैसे सोल्व करेंगे, क्षेत्रफल निकालना है। तो क्षेत्रफल बराबर होगा यहाँ पे एक बटा दो और हाइट कितना है तो पांच है। अच्छा ये सब मीटर में है, ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे पांच गुणे ये जोड़ देंगे दोनों को, यानी चार प्लस छः तो हो जाएगा एक बटा दो गुणे पांच गुणे ये दस है तो ये कट जाएगा पांच बार में, ठीक है, तो पचाह पच्चीस मीटर स्क्वायर। तो ये आपका आ गया इसका क्षेत्रफल, एरिया निकल के आ गया। और परिमाप निकालने के लिए इसका कुछ साइड दिया रहेगा, वहां क्वेश्चन में मेंशन रहेगा। अब आइए हम लोग इम्पोर्टेंट जो सेक्शन था, जो इम्पोर्टेंट टाइप था वो था सर्कल। तो सर्कल को पढ़ते हैं, इसको भी ध्यान में रख लीजिए, ये भी कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेता है समलंब चतुर्भुज से रिलेटेड। तो अब आइए हम लोग वृत्त पढ़ते हैं, वृत्त यानी सर्कल पढ़ते हैं। तो सर्कल दिखता कैसा है, तो सर्कल जो है कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है, गोला एक दिखेगा वही सर्कल होता है। तो अगर यहाँ से बात करें, ये बीच के जो है ये केंद्र होता है यानी ओरिजिन, इसको ओरिजिन वो बोलेंगे। और यहाँ से अगर ऐसा एक लकीर खींच दे, एक लाइन खींच दे तो ये रेडियस बन जाता है आर, इसी को व्यास बोलते हैं, व्यास या रेडियस, रेडियस। अच्छा, ये जो पूरी गोली बनी है इसको बोलते हैं परिधि बोलेंगे, तो यहाँ से सरकमफ्रेंस बोलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे अगर बात करें कि इसका डायमीटर क्या होगा, डायमीटर दिखाने के लिए मैं यहाँ पे अलग सा पेन यूज कर रहा हूँ, इसको कर रहा हूँ। देखिए यहाँ से यहाँ तक मैं मार्कर से मार, तो ये आर और ये आर, तो दो, इसी को डायमीटर बोलते हैं, डी से डिनोट करते हैं या व्यास बोल लीजिए, सॉरी यहाँ पे ये रेडियस है, त्रिज्या, इसको त्रिज्या बोलते हैं ना, त्रिज्या रेडियस लिख दिए थे, यहाँ पे ये व्यास होगा। ठीक है दोस्तों, इसको ध्यान रखिए, ये आर से डिनोट करते हैं तो त्रिज्या है और ये व्यास है। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, ये क्या होगा, d बराबर टू are हो जाएगा, एक आर और एक are, to are होगा। अब क्या होगा, अगर बात करें क्षेत्रफल की तो वृत्त के अंदर क्षेत्रफल क्या होता है, एरिया पाई आर स्क्वायर. यहाँ पे एक नया टर्म आ रहा है पाई, तो आपको पाई हमेशा याद रखना होगा, इसमें एक एक्स्ट्रा आ जाता है। पाई की वैल्यू जो होती है, पाई की वैल्यू होती है बाईस बटा सात, ये हमेशा आपको याद रखना होगा। ठीक है, इसकी एक और वैल्यू होती है three point four three point one four, ये आपको याद रखना होगा। ये एक कांस्टेंट वैल्यू है, इसको फिक्स है, जब भी क्वेश्चन देगा तो आपको डायरेक्ट बस रेडियस दे देगा और इसमें पुट करना होगा पाई आर स्क्वायर में बाईस बटा सात और इसका वैल्यू पुट करके सॉल्व करना होगा। अभी एक एग्जाम्पल लेंगे, अभी कुछ और इसका जो इंफॉर्मेशन हम लोग पहले देख लेते हैं। तो दोस्तों ये हो गया। और इसकी अगर बात करें परिधि यानी सरकमफ्रेंस, परिधि, परिधि जिसको सी से डिनोट करते हैं परिधि, तो यहाँ पे क्या होगा two pi r, two pi r होगा, परिधि जो होगा टू पाई are. और इसमें एक और चीज देख लीजिए, अगर इसको इस फॉर्म में लिखना चाहते हैं डायमीटर में तो पाई और डी लिख सकते हैं, क्योंकि दो दो आर के बराबर ये है और पाई इंटू डी, तो ये भी हो जाएगा, डायरेक्ट लिख सकते हैं। और आ, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग त्रिज्या खंड देख लेते हैं। ये तो वृत्त हो गया, एक सर्कल का हो गया। अब बढ़ते हैं हम लोग त्रिज्या खंड क्या होता है, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होता है उसको हम लोग समझ लेते हैं। तो दोस्तों त्रिज्या खंड पहले दिखता कैसा है, ये हो गया और ये ऐसा कुछ होगा। ठीक है, यहाँ केंद्र है, केंद्र से कुछ ऐसा, ये थीटा एंगल बना रहा है। तो इसका अब क्षेत्रफल पूछेगा तो कैसे निकालना होगा, ये तो कोई सर्कल नहीं है, तो इसके क्षेत्रफल के लिए कुछ नहीं करना होगा आपको। वृत्त का क्षेत्रफल क्या है, पाई आर स्क्वायर, याद है अभी कराया। इसको क्या करना होगा, त्रिज्या त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होगा, तो पाई आर स्क्वायर तो लिखना ही होगा। अच्छा, एक वृत्त में कितना होता है, तीन सौ साठ डिग्री होता है, कोण कितना बनता है तीन सौ साठ डिग्री, तो इसके अपॉन में तीन सौ साठ लिखना होगा, ठीक है। अच्छा, जितना डिग्री का ये थीटा लिखा रहा उतना ऊपर से मल्टीप्लाई कर देना होगा थीटा। अब ये कितना हो डिग्री हो सकता है, तीस डिग्री, पचास डिग्री, साठ डिग्री, जितना डिग्री हो सकता है। तो यहाँ अगर तीन सौ साठ पूरा कंप्लीट डिग्री हो जाए तो क्या हो जाएगा, कट के फिर पाई आर स्क्वायर यानी सर्कल, कंप्लीट सर्कल बन जाएगा। तो उस केस में सिर्फ पाई आर स्क्वायर बच जाएगा। तो इस तरह से आप त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। अब आइए इसका हम लोग एक और चीज देख लेते हैं। यहाँ पे पूछता है, यहाँ पे चाप पूछता है, वृत्त के अंदर चाप पूछता है जिसको कॉर्ड बोलते हैं। चाप बोल चाप पूछता है यहाँ पे। अगर मान लीजिए ऐसा कुछ, ऐसा यहां से यहां तक का ए और बी, इसका अगर लेंथ पूछ दे, एल पूछ दे, इसको एल से डिनोट करते हैं। ये आर है, ये आर है और ये क्या है यहाँ पे वो है, ये थीटा है। तो इसके लिए क्या होगा, ए बी बराबर होगा, यानी एल बराबर होगा आपका क्या होगा, pi r pi r into theta by एक सौ अस्सी, पाई आर थीटा बाई एक सौ अस्सी डिग्री। तो दोस्तों इस प्रकार से इसको याद रखिएगा, बहुत काम की चीज है। पाई आर थीटा बाई एक सौ अस्सी ये होता है आपका ये चाप, इसका लेंथ होता है। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, हाफ वृत्त के तरफ चलते हैं, आधा सर्कल यानी आधा वृत्त के तरफ चलते हैं। इतने सारे इंफॉर्मेशन हो गई फुल वृत्त के अंदर। अब हाफ वृत्त के अंदर देखते हैं क्या क्या निकलना होता है। तो हाफ वृत्त कैसा दिखेगा, आधा आधा वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, यहाँ पे एरिया का होगा एक बटा दो पाई आर स्क्वायर, एक बटा दो पाई आर स्क्वायर हो जाएगा हाफ वृत्त का क्षेत्रफल। तो दोस्तों इतने हो गए बात। अब आइए इस पे हम लोग क्वेश्चन कर लेते हैं वृत्त के अंदर। ये अगर यहां से यहाँ के आर हो गया, ये आर हो गया, ठीक है, कहीं से भी ले लीजिए, ये सब आर ए है।
और चलिए इस पे हम लोग क्वेश्चन पहले कर लेते हैं। एक पे पहले वृत्त पे करेंगे, फिर हाफ सर्कल पे कर लेते हैं। और त्रिज्या खंड का भी निकालना होगा तो आप निकाल सकते हैं, वहां पे एंगल दे देता है उसका बेसिकली। तो अगर मान लीजिए कोई वृत्त में आर दे दिया आपको चौदह और पूछता है एरिया निकालें, तो क्या करना होगा, कुछ नहीं, पाई आर स्क्वायर और पाई का वैल्यू कितना रखना होगा, तो बाईस बटा सात गुणे, अच्छा ये मीटर में दिया है, ठीक है, तो बाईस बटा सात गुणे चौदह गुणे चौदह, ठीक है। तो ये कर लीजिए, ये दो हो गया और यहाँ पे हो जाएगा चौवालीस गुणे चौदह। तो मल्टीप्लाई कर लीजिए इसको, जितना आ जाएगा, कितना आएगा, चौदह चौवालीस में चौदह से चार चौका सोलह, चार चौका सोलह एक सत्रह, चार एकम चार, यहाँ पे चार, तो छः और सात चार ग्यारह एक और चार एक पाँच छः, छः सौ सोलह मीटर स्क्वायर, छः सौ सोलह मीटर स्क्वायर आ जाएगा, छः सौ सोलह मीटर स्क्वायर आ गया दोस्तों। अब यहाँ पे अगर बात करें परिधि की बात कर लेते हैं यहाँ पे, यानी सरकम सरकमफ्रेंस, तो टू पाई are होता है, टू पाई are होता है, तो यहाँ पे पुट कर देंगे टू इंटू बाईस बटा सात गुणे सात गुणे चौदह गुणे चौदह रख लेते हैं। तो अब आर का वैल्यू चौदह रख लेंगे क्योंकि आर दिया हुआ है चौदह, तो यहाँ से ये कट जाएगा दो, ये हो जाएगा आ, ये हो जाएगा दो गुणे बाईस गुणे दो, यानी बाईस बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस दूना अट्ठासी, अट्ठासी मीटर, ठीक। तो दोस्तों इस प्रकार से आप निकालेंगे, क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। क्या वैल्यू रखना है आपको, पाई आर स्क्वायर में रखना है और टू पाई are में रखना है। अगर सरकमफ्रेंस पूछे तो ये, एरिया पूछे तो ये, तो यही दो फॉर्मूले हैं सर इसके अंदर, वृत्त के अंदर। बाकी त्रिज्या खंड के लिए आपको क्या लिखना होगा, त्रिज्या खंड के लिए आपको लिखना होगा थीटा बाई तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर क्षेत्रफल हो गया, ठीक है। और उसका चाप के लिए क्या लिखना होगा, तो pi r theta by एक सौ अस्सी करना होगा। ये होगा एल, एल का वैल्यू हो गया ए बी। तो दोस्तों इस प्रकार से आप सर्कल को समझ सकते हैं। सरकमफ्रेंस निकालने का तरीका है और त्रिज्याखंड निकालने का, चाप निकालने का तरीका है। तो बताएं दोस्तों वीडियो कैसी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो जरूर लाइक करें और सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और चलिए अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।